गुड इबनिंग डियर स्टुडेंट्स मैसल ब्रिजेस पांडेक फ्रांड डीपी सिंग क्लासे से और बाल जी टीचर देखे प्टा हम लोग फोटो सिंथेसिस के लाइट रेक्शन को कुछ लास्ट कुछ क्लासे से देख चुके थे ठार ठेक लास्ट टू क्लासे में भी हम मैं आपको जो किस पर प्रावलम साल करवा क्वेस्टन जो डिफ्रेंट नीट में या फिरेंस में और जिसमें डिफ्रेंट इग्याम में उच्छे गया थे टाउन क्वेस्टन पर हम लोग प्रेक्टिस कर रहे थे आईए इस पर एक से और देखते हैं अप्टा इसके बाद देखें किरा आप फर्स्ट एक्सेप्टर आप इलेक्टरान फोटो सिस्टम सेकेंट यानी पियो सेकेंड में याहां पर अगर आप क्वेस्टन को ने हीजा पूछा गया क्वेस्टन है ठीक दिखें ओता साइटो क्रोम यहाँ फस्ट इलेक्टर एक्सेटर आपको है क्लियर करना औता साइटो क्रोम, आजना सलफर प्रोटीन फिरेडॉक्सीन और प्लास्टो किनोन क्लियर हो गला अब देखते हैं पीज सेकेंड के लिए तो आईए यहां से केर करते हैं अव्टा आप जानते हैं कि पीज सेकेंड ठीक यानि पीजिक संडेड एक्टी पीजिक संडेड एक्टी को ही आप कहेंगे अव्टा पीजिक सेकेंड प्लियर हो गया तो पीजिक संडेड एक्टी से एक्साइटेड इल को सबसे पहले एक्सेप्ट करता हो थीओ फैटिन ठीक है कि यह फ्यो फाइटिन इस एक्साइट इलेप्त्रान को कुइनों और इसके बाद फिर अगर देखने टा तो यह से प्रा čिस को क्थम क्लियर यह प्लास्थ कफ़ें अको और यहाँ से फिर आगे आप बढ़ी एव्टा तो ये साइटो क्रोम आ जाते हैं साइटो क्रोम से फिर प्लास्टो साइनिन और फिर यहां से पी सेवन हंडेड ठीक तो अगर हम देखें एटा तो आपका ठीक फर्स्ट इलेक्रान एक्सेप्टर पूछ रहा आप से क्या पूछ रहा आपका फर्स्ट इलेक्रान एक्सेप्टर पियस सेकेंड से तो फर्स्ट इलेक्रान एक्सेप्टर फर्स्ट आपसं दिया आपका साइटो क्रोम तो साइटो क्रोम नहीं आपका यहां पर आप देख लेजे फिर यहां से जब excited इसक्साइटेड इसक्साइटेड को एकक्सेट करता अफ़्टा आइरन सलफर प्रोटीन ठेक और यहां से फिर डाक्सीन सो हता हुआ पहुंच जाता अफटा एन्डीपी प्लश पे हैं, प्लियर हो गया, अब यहां अगर आप के एल करेंगत तो जो आपके option दिए हुए है, उन option के बेस पर देखा जाए इसको, एक दियाँ अव्यार्य है, आपको साइटो क्रोम, ठिक, तो साइटो क्रोम ये पोजिशन पर हो इसके बाद second option हेट आईरन सलफर प्रोटीन आप देखे तो यह हो गया ठर्डध संडाव फेरी डाकचिन ठेक फेरेड आकचिन आप देखे चीज तर यह है और फूर्थ those यहां दे रहा है प्लास्टो कईनों देखे यहीं है ठेक अब अगर आप से क्रेंट से रिलीज होने वाले इलक्टरांग का फ्रॉस्ट इन एक्सप्टर है आप से कwięस्टा प्लास्टकशन के Professor अगर आप देखें हैं तो यहां पर फ्रॉस्ट इन एक्सक्टर क्या होनाood ब्लास्टक कंद होना आपसे पहले भी डिसकस किया था इस पर कि NCRT में कई जगा मैटर अगर देखें उटा तो है ठीक लेकिन क्वेस्टन जब पूछता है तो कुछ चीजें हिदेन होती है उन पर भी क्वेस्टन उठता है अगर आप डायरेक्ट फोटो सिंथेसिस के लाइट रेक्शन पर केर कर प्लांट कर आप्टा कि इफ एफ फोटो सिंथेसिंग प्लांट रिलीजेश ऑक्सीजन ठीक इफ एफ फोटो सिंथेसिंग प्लांट रिलीजेश ऑक्सीजन यानि कोई फोटो सिंथेसिंग प्लांट यानि जो आल्रेडी फोटो सिंथेसिस कर रहा है वो ऑक्सीजन रिलीज कर रहा है containing more than the normal amount of 18 अब यहां पर care किजिए इस question को कि कर रहा है कि containing more than the normal amount of 18 यहां पर सीधा सा एक चीज़ यहां समझ लिजिए ठीक कि O18 सबसे कामन अगर आप देखें अटा तो natural oxygen nature में oxygen में है O16 clear हो गया अटा O18 का ratio या percentage nature में बहुत थोड़ा है clear हो गया तो अगर कर रहा है कि releases oxygen containing more than the normal amount of O18 अगर normal amount of O18 अगर ज़्यादा O18 अगर release कर रहा है It is concluded that the plant has been supplied with तो plant को किस से supplied किया गया है ठेक यानि अगर कहीं मान लिजे कोई photo synthesizing plant अपने normal amount से जितना उसको release करना चाहिए उससे अगर ज़्यादा O18 डिलीज कर रहा है अगर ज़्यादा O18 डिलीज कर रहा है जबकि normal oxygen होता अप्टा जो आपको environment से मिलेगा वो O16 है नार्मल आक्सीजन जो आपको मिलेगा देखे अप्टा नार्मल आक्सीजन जो आपको मिलेगा अप्टा ये आक्सीजन होगा अप्टा O16 ठीक यहाँ 16 इनका molecular weight है तो कह रहा है अप्टा कि फिर plant को क्या supply किया जा रहा है देखे ये direct ये question आपके किस पर बेश्ड है सीजन रिलीज दूरिंग दे प्रासेस आप फोटो सिंथेसिस कम थ्राम एस्टू और नार्ट फ्राम सियोटो विच वाज एक्सपरिमेंटली प्रूट बाई रूबेन हासिद एंड कामन ये हमने आपको अपने लेक्चर क्लास में क्लियर किया था था कि उन्होंने उन्हों यहाँ पर अगर आप देखें तो सीओ टू टू प्लस देखें यह हिंट हो जाएक अपलाई इसका सीओ टू प्लस एस्टू ओ Beach इसमें एस्टू ओ में आप देखें अक्सीजन ओशिंगान ओ एटू यूँजा किया गया थिक यहाँ पर आप देखें अठाथ तो ला lotus ख्र और chlorophyll लाइट अन्ड लाइट अन्ड लाइट यह कर सकते हैं अप्टा रियल में chlorophyll pigment ठीक बनता क्या अप्टा CH2O ठीक और प्लस आ जाता है अप्टा O2 और प्लस आ जाता है H2O clear हो गया अप्टा अब यहां पर अगर कि आप देखें तो चुकि O18 आ रहा अप्टा किसमें oxygen में किसमें आ रहा है यहीं रहा reaction जिसको point out किया था या hint किया था अप्टा वान निल ने जिसको experimentally prove किया Ruben Hasid and Carmen ने ठीक तो देखें अप्टा इसके according का और sugar produce होता अप्टा फोटो सिंथेसिस के प्रासेस में consume नहीं होता तो यह action आपका correct नहीं है H2O containing O18 यहीं आप सनापका अगर देखें अप्टा तो correct होगा CO2 containing O18 यह वान निल के explanation किया conclusion के पहले अप्टा वान निल ने clear किया oxygen evolved in the process of photosynthesis came from H2O and not from CO2 clear होगा अप्टा तो यह question आपका यहां रहा अब next question को अगर आप care करें अप्टा करा the maximum evolution of oxygen is by ठेक यानि oxygen का maximum evolution जो oxygen का अप्टा यह कौन करते हैं ठेक oxygen का maximum evolution कौन करते हैं तो यहां पर देखें अप्टा प्राप्स phytoplankton of sea forest and great land area clear हो गया एक जिद्यान देली जेव्टा कि सब से अगर देखें तो greater amount में oxygen का evolution means हो गया अप्टा photosynthesis clear हो गया क्योंकि जितना हाई photosynthesis हो गया उसी के एक अर्डिंग रिलीज हो गया oxygen ठीक तो इस तरह से अगर आप देखें अप्टा तो more than 50% more than 50% photosynthesis performed by photosynthetic phytoplankton आपसी clear हो गया अप्टा अब phytoplankton kis को कहाई अप्टा देखे phytoplankton की मेंश हो गया फािटो मिन जो गया अप्टा plan थीक to phytoplankton kis को कहल gentar free floating free floating ठीक photosynthetic फोटो, सिंथेटिक, और्गनिजम को ही आप देखें तो तो क्या कह लें? फाइटो प्लेंक टान यहीं क्या है अपटा फाइटो प्लेंक टान, फ्लियर हो गया अपटा यह इस्पेसली होते हैं अपटा यूनी सेलूलर unicellular ठेक autotraffic तो होंगे ही होंगे LG हैं unicellular LG होते हैं ठेक तो phytoplankton clear हो गया ठेक next में देखे कहारा ठेक which of the following would not limit the rate of photosynthesis यानि जो option दे रहा है ठेक in option में से कहारा ठेक कौन इसमें photosynthesis के process को limit नहीं करता ठेक यानि कुल मिला करके इसके लिमिटिंग कौन नहीं है तो देखे व्टा oxygen light carbon dioxide and chlorophyll अब इस पर आप care करें व्टा तो chlorophyll तो pigment हई है यही अगर देखें व्टा तो क्या करता है chlorophyll जो pigment है यही solar energy को chemical energy में convert करता है तो यह तो 100% limit करेगा अगर amount of chlorophyll amount of chlorophyll अगर ज्यादा होगे व्टा greater amount में होंगे तो photosynthesis की rate भी हाई होगी और अगर chlorophyll less amount में होंगे व्टा तो photosynthesis की rate लो होगी ठेक कार्बन डाय आकसाइड आप देखें तो कार्बन डाय आकसाइड के ही fixation से carbohydrates या glucose का formation होता तो अगर क्या होगा कि कार्बन डाय आकसाइड concentration directly affect the rate of photosynthesis ठेक नेक्स्ट में आप देखें प्टा light लाइट भी आप देखें प्टा तो यह क्या है limit कर बिलकुल करेगा क्योंकि light energy को ही आप convert photosynthesis में plants convert करते हैं किस में chemical energy reducing power ATP and NADPH2 में बचर क्या आकसीजन आकसीजन यहां पर अगर आप देखें प्टा आकसीजन क्या यहां पर आकसीजन आप देखें तो है प्टा यह by product क्या है oxygen आप देखें प्टा तो यह by product है photosynthesis का देखें आकसीजन आप प्रोड़क्ट आप photosynthesis प्लियर होगे आप आकसीजन photosynthesis का by product है इसलिए यह देखें प्टा तो कोई direct roll नहीं होगा oxygen का photosynthesis के process पर प्लियर तो इसलिए यहां correct option क्या हो जाना चाहिए प्टा oxygen ठीक next question देखें next question अगर आप देखें प्टा करा rate of photosynthesis is independent of यानि rate of photosynthesis किस पर dependent नहीं करेंगे rate of photosynthesis is independent of देखें प्टा intensity of light ठीक intensity of light बिल्कुल अगर देखें प्टा तो एफेट करेंगी क्योंकि light intensity light energy को भी सो करती है प्टा तो light energy ही excited करती इलेक्टान को और excited electron chemical energy को release करता है proton gradient के breakdown के समय प्लियर हो गया प्टा तो इस तरह से अगर आप देखें प्टा तो intensity of light एफेक्ट करेंगे duration आप लाइट देखें duration आप लाइट रेट आप photosynthesis को effect नहीं करेंगे ठीक duration आप लाइट अगर देखें प्टा तो रेट आप photosynthesis को effect नहीं करेंगी duration आप लाइट फोटो पिरियाडीजम होती है प्टा जो फ्लावरिंग फेनामेनान या और प्लांट के ग्रोथ या photosynthesis की यानि dark reaction आप photosynthesis is mainly enzymatic reaction and enzymatic activity डारेक्टली डिपेंड आन टेंपरेचर प्लियर हो गया अप्टा यानि enzyme की activity डारेक्ट टेंपरेचर पर डिपेंड होती है क्योंकि rate of reaction और enzymatic activity is greatest at optimum temperature पर enzymatic activity greatest होती है प्टा इस तरह से आप देखें तो temperature का भी effect पड़ेगा रही बात quality of light तो quality of light कौन सी wavelength है कौन से अगर देखें प्टा तो उसके क्या है ये भी effect करेगा तो यहां आपका correct option इसके recording क्या होगा प्टा independent होगा किसे duration of light से ठीक next question को आप care करें प्टा करा all lives on earth derive all lives on earth derive their energy directly or indirectly from sun clear होगा प्टा यानि करा कि जितने भी living forms प्टा वो अपने energy को directly या indirectly derive करते है किसे sun से ठीक बस के ओल इसका एक करा अप्टा की exception इनके क्या है ठीक exception इनके क्या है exception अगर आप देखें प्टा तो इनके कीमो सिंथेटिक बैक्टिरिया, symbiotic बैक्टिरिया, pathogenic bacteria, molds ठीक देखें पले Symbiotic bacteria का एक example अगर आप देखें तो राइजोबियम कौन हो गए अप्टा राइजोबियम को आप केर कीजिए ठीक तो राइजोबियम का Symbiotic relation कैसे है अप्टा कि राइजोबियम molecular nitrogen को fix करता है जो plant उसको use करते है ठीक और उसके अगर देखा जाए अप्टा तो उसके इंटर्न राइजोबियम क्या गेन करता है अप्टा प्लांट से organic food और plant organic food की synthesis किसे करते है फोटो synthesis से plants organic food की synthesis किसे करते है अप्टा फोटो synthesis के process से तो इसलिए Symbiotic bacteria source of energy for और Symbiotic bacteria is indirectly the photosynthesis यानि Sun clear होगए अप्टा क्योंकि solar energy को plant ने trap किया फूड में और वहीं food supply कर रहें अप्टा Symbiotic bacteria को तो इसलिए Symbiotic bacteria का source आप अगर देखें अप्टा तो energy ultimately किसे है अप्टा सन से ठीक next में देखें अप्टा पैथोजेनिक bacteria अगर पैथोजेनिक bacteria है अप्टा तो directly food किसे गेन करते हैं अप्टा living organism से तो अगर food living organism से गेन कर रहें अप्टा तो living organism food food से living organism energy food के थूड लेते हैं अप्टा और वो food की synthesis photosynthetic plant करते हैं photosynthesis में जिसमें solar energy को convert कर दिया जाता अप्टा chemical energy में इसलिए pathogenic bacteria भी sun से ही indirectly energy वो करते हैं अप्टा मोल्च मिंस हो गया अप्टा फंजाई मोल्च क्या हो गया अप्टा फंजाई फंजाई आप जानते हैं अप्टा कि hetero traffic और निजम है जो dead and decaying material पर depend होते हैं तो dead and decaying material क्या हो गया अप्टा dead and decaying material या organic material तो यह आप देखें व्टा तो death के बाद decomposition के बाद अगर देखें व्टा तो यानि कि the materials produced from material produced after material produced after death and decay of organic material या फिलाइब्स उसी को क्या कर लें व्टा dead organic material उन्हीं से food कौन गेंड करते हैं अप्टा molds तो अगर dead या decaying organic material से अगर mold food गेंड कर रहे हैं तो यह भी तो food की synthesis photosynthesis हो रही है यानि कुल मिला करके देखें अप्टा तो यह three options जो आपके हैं यह तीनों options किसे food ले रहे हैं अप्टा indirectly ले रहे हैं अप्टा sun से energy सभी indirectly किसे ले रहे हैं अप्टा sun से बचा chemo synthetic bacteria अगर आप इसको वैसे कहें तो भी chemo synthetic bacteria देखें किसको कहें अप्टा chemo synthetic bacteria को आप care कीजिए देखें अप्टा chemo synthetic bacteria को अगर के आप care करें chemo synthetic bacteria तो chemo synthetic bacteria आप्टा आटो ट्राफिक बैक्टिरिया अप्टा chemo synthetic bacteria और आटो ट्राफिक बैक्टिरिया और यह अपने फूड की synthesis के लिए यूज किसको करते हैं अप्टा chemical energy को chemo synthetic bacteria uses chemo synthetic bacteria use chemical energy for food synthesis clear हो गए अप्टा use chemical energy chemical energy clear हो गए अप्टा कहां से अप्टा यह for food synthesis chemical energy release कहां से होती है अप्टा in organic material को जब आक्सिडाइज करते हैं तो उसी process में energy release होते है clear हो गए अप्टा use chemical energy from oxidation of oxidation of inorganic inorganic compounds clear हो गए अप्टा यह किस energy को use करते हैं अप्टा जो inorganic compound के oxidation से जो energy release होती है अप्टा उसी energy को यह use करते हैं किसले अप्टा for food synthesis for food synthesis clear हो गया तो chemo synthetic bacteria food synthesis के लिए जो energy अप्टेरिया हो गया कीमो सिंथेटिक बैक्टिरिया ठीक अब देखें नेक्स्ट में नेक्स्ट वेस्टन करा प्टा तो वीच आप फालोविंग फोटो सिंथेटिक बैक्टिरिया है बोथ पियस फर्स्ट एंड पियस सेकेंड यानि इन में से कौन फोटो सिंथेटिक बैक्टिरिया में दोनों पिगमेंट सिस्टम पियस फर्स्ट एंड पियस सेकेंड है लास्ट को मतलब पिछले अगर देखें तो लेक्चर में जो हमने आपको प्राब्लम साल करवा था उसमें ये क्लियर किया था था कि फोटो सिंथेटिक बैक्टिरिया फोटो सिंथेटि बैक्टिरिया है अब परपल सलफर बैक्टिरिया ये भी कैसे हैं फोटो सिंथेटिक बैक्टिरिया ठीक अब यहां पर देखें तो ये सभी कीमो आटो ट्राप सरी फोटो आटो ट्राप हैं फोटो आटो ट्राप हैं लेकिन इन में पियस फर्स्ट और पियस सेकेंड सिस्टम नहीं होता और oxygen को evolve नहीं करते हैं इसमें cyanobacteria है यहीं आप देखें तो oxygenic bacteria है और यह ps first and ps second दोनों को क्या करते हैं यूज करते हैं next question देखें अप्टा करा which of the following conditions are favorable for cyclic photophosphorylation करा आप्टा कि cyclic photophosphorylation के लिए इन में से कौन सी condition favorable है cyclic photophosphorylation के लिए favorable condition क्या है देखें aerobic and low light intensity aerobic and low light intensity clear हो गया आप्टा पहले तो अगर आप care करें आप्टा तो aerobic and aerobic को अगर आप भले ही ना miss कर रहे हो ना clear हो रहा आप आप light intensity से इसको clear कर सकते हैं चुकि cyclic photophosphorylation कब होती है आप्टा cyclic photophosphorylation में mainly involved होता अप्टा कौन ps first ps first यानी p700 ठेक ps first यानी p700 involved in involves in cyclic photophosphorylation cyclic photophosphorylation clear हो गया आप्टा अब यहां p700 आप देख रहें आप्टा की p700 है क्या यहां पे यह वो light wavelength है जिस पर की ps first का reaction center excited electron release करता है ठीक तो अब excited electron अगर यह p700 release कर रहा आप्टा तो यहां पर क्या है यह option में देखे आप्टा इस option में कहरा आप्टा कि low light intensity जबकि p700 किस पर वर्क करेगा अप्टा हाई light intensity पे किस पर वर्क करेगा अप्टा हाई light intensity पे तो यह option इस point से अगर देखें अप्टा तो reject होता है aerobic and optimum light यह भी यहीं से reject होता अप्टा next में anaerobic condition ठीक यह आप देखें चुकि इस प्रासेस में oxygen अगर देखें अप्टा तो इवाल्व नहीं होती oxygen ps second पे या p680 से जब excited electron release होकर दोबारा return नहीं होता अप्टा तो s2o की photolysis होती है उस situation में ऐसा होता है तो इसलिए आप देखें अप्टा तो correct option हो जो की anaerobic condition है और साथ में क्या आप्टा हाई light intensity पर यह इलेक्टरान को release करते हैं ठीक नेक्स्ट क्वेस्टन देखें कर आप्टा की कीमो सिंथेटिक बैक्टिरिया आप्टेन एनर्जी फ्राम यह question है आपके ncrt exemplar का किसका question है एन्सी आप्टे इग्जेंपलर का देखें कर आप कीमो सिंथेटिक बैक्टिरिया आप्टेन एनर्जी फ्राम यह किस से एनर्जी को आप्टेन करते हैं अभी हमने आपको justice के पहले question बताया था कि कीमो energy released from the oxidation of inorganic compounds for food synthesis यानि यह inorganic compounds के oxidation से release होने वाली energy को किसमें यूज करते हैं था फूड की synthesis में ठीक अब देखें इन आप्टेन पर कहरा था कीमो सिंथेटिक बैक्टिरिया आप्टेन एनर्जी फ्राम सन अभी हमने आपको बताया था कि sun से energy नहीं आप्टेन करते हैं बलकि किसे वो करते हैं अप्टा इन आर्गेनिक chemical compounds के oxidation से release हुई energy को यूज करते हैं तो ये तो रांग आप्टन है इन्फरा रेड रेज ठीक ये भी सन लाइट की है जिसमें कि रेड से लांगर वेवलेंद की सन लाइट को या solar radiation को इन्फरा रेड रेज करते हैं ये भी sun से ही अ option correct नहीं होगा organic substances ठीक और inorganic substances तो अभी जितना इस पर हिंट की आप्टा उसके recording inorganic substances से ही के oxidation से ही ये क्या करते हैं अप्टा के energy को release करके food की synthesis में यूज करते हैं ठीक next में देखे कर आप्टा which pigment acts directly to convert light energy यानिया कौन सा pigment है प्टा जो directly convert करता light energy को किसमें chemical energy में ठीक कहरा प्टा कि यहां which pigment acts directly to convert light energy to chemical energy यहां से कौन सा pigment direct convert करता प्टा आप देखे क्लोरोफिल A, क्लोरोफिल B, केरोटिनवाड एंड जन्थोफिल अगर आप के एर करें प्टा तो चुकि reaction center ही excited electron release करता और वहीं की energy क्या होती है प्टा कि electron transport system से proton gradient डवलप होता है और उसके breakdown से energy release होती है तो यह total process किसके round move करता है प्टा reaction center से किसके round move करता है प्टा reaction reaction center clear हो गया प्टा reaction center आप photosystem या pigment system का लिजिए pigment system यह भी आप जानते हैं प्टा कि PS first PS first का reaction center है प्टा P700 और PS second का reaction center P600 देखे प्टा P680 clear अब यहाँ पर आप देखें प्टा तो reaction center है क्या प्टा यह दोनों reaction center आप देखें प्टा तो क्लोरोफिल ए बाकि जैन्थोफिल क्लोरोफिल बी करोटिन वार्ड यह सभी क्या आप्टा accessory pigments है देखें प्टा बाकि इसमें क्या क्या आप्टा जैन्थोफिल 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 ठीक करोटिन वार्ड करोटिन वार्ड यह सभी क्या आप्टा और accessory pigments और accessory pigments क्लियर हो गया आप्टा बाकि यह सभी कैसे pigments है आप्टा accessory pigments है ठीक क्लियर हो गया आप्टा इनका रोल क्या है बस यह सोलर एनर्जी या लाइट एनर्जी को क्या करते हैं आप्टा कि फर्निस करते हैं हार्वेस्ट करते हैं और देखें तो यहां पर correct option क्या हो जाना चाहिए chlorophyll A ठीक next question आप देखें आप्टा which one does not take part in electron transfer कहरा हुटा कि इन में से कौन electron transfer में participate नहीं करता अभी कई उसमें आपको बता हुटा कि electron transport के समय या फिर जो है कि respiration के electron transport के समय इसका formation होता है ठीक तो ATP electron transport system का result है यानि ATP is produced during electron transport system and it not involved in the electron transfer ठीक आइरन sulfur protein आप देख चुके हैं अप्टा कि PSP 700 से release हुआ electron यहीं accept करता iron sulfur protein coenzyme qb different form में use होता है अप्टा NAD plus यह electron carrier है respiration के process में इसलिए यहां correct option क्या होगा अप्टा ATP ठीक the process by which excess energy is lost कहरा है अप्टा कि वो कौन सी process होगी जिसमें कि excess energy को plant lost करते हैं निके energy को release करते हैं ठीक देखे अप्टा fluorescence fluorescence किसको कहें अप्टा emission of light fluorescence के अप्टा emission emission of energy of energy in the form of in the form of light यानि अगर light के form में अगर energy release हो रही होता तूसी को आप क्या कहेंगे fluorescence ठीक देखे फोटो ऑक्सिडेशन फोटो ऑक्सिडेशन आप जानते होता कि प्रेकडाउन आप फोटो सिंथेटिक पिगमेंट एट हाई सनलाइट या सोलर रेडियेशन इसी को कहेंगे अप्टा photo oxidation खीक तो photo oxidation क्या आफ्टर कि pigment का breakdown है photo oxidation का आफ्टर photo oxidation pigment का breakdown है आफ्टर high light intensity पे photo oxidation photo oxidation क्या आफ्टर breakdown of breakdown of pigments breakdown of pigments at high solar radiation and high energy at high at high sunlight intensity clear हो गया अप्टा तो अगर photosynthetic pigment का ही breakdown हो जाएगा अप्टा तो इसके बाद आप समझ सकते हैं कि rate of photosynthesis जो होगी ठीक देखे तो rate of photosynthesis जो अगर देखें अप्टा तो जब इनका breakdown हो जाएगा तो आगे photosynthesis की rate effect होगी तो ये option correct नहीं हो सकता photo oxidation ठीक photolysis आप जानते हैं अप्टा कि breakdown आप material खास करके S2O ठीक induced by light light induced breakdown आप S2O को कर लें अप्टा photolysis तो ये भी process energy को release करने की नहीं है photo phosphorylation आप जानते हैं अप्टा the process आप ATP synthesis है clear हो गया अप्टा तो इसलिए correct option इसका क्या होना चाहिए अप्टा florations ठीक तो आज की questions में हम लोगों ने देखा अप्टा की photo synthesis पर ये question light reaction पर रहे उमीद का त्रेफटा के question इसलिए आप solve कर सकते हैं next class में हम लोग देखेंगे अप्टा dark reaction को ठीक thank you अप्टा हुआ हुआ होjak fan कर दूब को अनले कर दिस